नमस्कार दोस्तों मैं उदैल आश्री बार स्वागत करता हूँ आप सभी का चहीते चानल इंडियन मुर्गी पालन परड़ियों देखने वाले हरकिसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के विड़ों में तहें दिल से बहुत बहुत स्वागत दोस्तों थामनेल देखा टाइटल पड़ा हाँ दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाईयों का सबसे बड़ा सवाल क्या गर्मियों के मोसम में अब इनकुबिटर मशीन से निकल पाएंगे देशी मुर्गियों के चूजे हाँ दोस्तों यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल क्या तेज गर्मियों के मोसम में अब इनकुबिटर मशीन से निकल पाएंगे देशी मुर्गियों के चूजे यह सवाल आपके मन का है यह सवाल मेरे मन का है आज भारत वर्ष का हर सामान्य मुर्गी पालक भाई यहाँ पर पूछ रहा है क्या तेज गर्मियों के मोसम में अब इनकुबिटर मशीन से निकल पाएंगे देशी मुर्गियों के चूजे इस सवाल का सटीक जवाब जानने के लिए अब यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंततक देख लीजिए यह वीडियो अंततक देखते हुए यदि आपको पसंद आजाए तो जरूर इस वीडियो को यहाँ पर एक लाइक कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालग भाईयों तक इस वीडियो को पहुचाने के लिए जरूर इस वीडियो को यहाँ पर शेयर कर दीजिए शेयर करने के लिए आप पर्सनल वाटसप नमबर, वाटसप ग्रूप, टिलिग्राम ग्रूप, फेस्बूप, इंस्टाग्राम, स्नैप चैट, इन सोचल मीडिया के साथ नोका इस्तमाल करते हुए इस वीडियो की लिंक को जरूर यहाँ पर शेयर कर दीजिए रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाईयों से हाथ जोड़ कर अनरोद करता हूँ कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाईयों को तो मैंने अपना माना है आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाईयों को मैं आ सबसे बड़ा सवाल को सबसे बड़ा सवाल क्या तेज गर्मियों के मोसम में इंकुबिटर मशीन से निकल पाएंगे देशी मुर्गियों के सबसे बड़ा सवाल की गर्मियों के मोसम में आपके मशीन से सव परतीषत देशी मुर्गयों के चूजे निकल सकते हैं लेकिन इसके लिए कुछ साउधानी बरतनिया पड़ेगी यानि कि आप जो गलतिया कर रहे हैं उसको सुधारना पड़ेगा तो ही आपके मशीन से सूजे निकल पाएंगे तो ये कौन सी गलतिया हम से हो रहे हैं और गर्मियों के मुसम में किस प्रकार से हम देशी मुर्गियों के चूजे प्राप्त कर सकते हैं चलो देखते हैं मैं वीडियो की शुरुआत करूँ उससे पहले आप सभी के लिए खुशकी की खबर की मैं इंडियन मुर्गी पालन के नाम से नया वाटसप ग्रूप बना दिया है अगर आप इस वाटसप के लिंक है उस लिंक को टैस करके येिरिशन मुर्गी पालन के वाटसप ग्रूप में जुड़ कर हमारे सेवाए प्रांप्त करके रहे तो आई से में दोस्तों आप आपके पास जमावँजी कम है, आनुभ हो कम है, जगह कम है, तो कम. जगह में कम से कम आनुभ कम कम जमावँजी किस प्रकार से व्योसाइग करना है? शाथ ही-साथ में आपको फिड का खर्चा घटाने के लिए पूरी जानकारी मुर्गियों पर बीमारी आने से पहले पूरी जानकारी बीमारी आने के बाद पूरी जानकारी हच्री का इस्तमाल करते जादा जाद चूजों का प्रोडक्शन तयार हुने वाली देशी मुर्गी देशी मुर्गा देशी अंड़ा देशी चूजा इनका भी मार्केटिंग करने के लिए पूरी पूरी मदद हम अरे माध्यम से की जाएगी अगर आपको भी देशी मुर्गी पालन से कमाना एलाखों का मुनाफ़ा तो आप उत्पादन से लिके विक्रित पूरा नौलेज लेने के लिए हमसे आज ही के आज जुड़ जाएए जुड़न आपको वाट्सप नंबर चोरा सी किस बासेट बासेट पर आपका पूरा नाम पूरा पता च्यांकू का पिन कोड नहीं तो आजर काड का आगला पिजला फोटो भीजवाने उसके बाद मैं मेरा फोन पे गूगल पे नंबर बैसी पर स्क्रिंशोट भीज दोंगे तो आप यहां पर हमारे साथ हमारे साथ जुड़कर देशी मुर्गी पालन के व्यावसाय को अपना कर करियर का आउक्षन चुनर कर दोस्तों कमा पाऊंगे लाखों का मुण्वा आईए दोस्तों जुड़ जाए हमारे साथ कमाई देशी मुर्गी पालन के माध्यम से लाखों का मुनाफ़ा तो देखे दोस्तों हमारे जो मुख्य सवाल था क्या तेज गर्मियों के मोसम में इंकुबिटर मशीन चूज़े निकालने वाली मशीन से चूज़े निकल सकते हा आपने इंकुबिटर कहा है सबसे महत्यू पूर्ण बार जहां पर टेंपरेचर समझो 38 के नीचे आही नहीं रहा है वहां पर मशीन रखके कभी भी चूज़ा तयार नहीं हो पाएंगा क्योंकि मशीन तो क्या करेगी कि तापमान कम है तो बढ़ा देंगी लेकिन तापमान को घटाने की व्यवस्ता बहुत सारी मशीनों में तो नहीं होती है आईसे में यदि आपने आईसी रूम में इंकुबिटर को रखा है कि जिस रूम के ऊपर टीन के वहां पर जो है दोस्तो पत्रे है और उसके नीचे जो है दोस्तो तापमान बहुत ज्यादा है साइड से बिटीन के पत्रे है तो दोस्तो आपको तकलीफ महसूस हो सकती है इसलिए दोस्तो आपको स्लैप के रूम में ही इंकुबिटर को रखना है और ऐसी व्यवस्ता करने हैं कि जहां पर तापमान थोड़ा बहारी वातावरन से कम रहना चाहिए अगर आपने तापमान को कंट् में भी यकीनन 100 प्रतिशत निकल सकते हैं दोस्तों इंकुबिटर में से चूजे दूसरी बाग कि गर्मियों के मोसम में दोस्तों अंडे बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं ऐसे में उन अंडों को फ्रीज में नहीं तो दोस्तों मटके में आपको रखना है अगर आपका अ फ्रीज में रखा गया नहीं तो मटके वाला अंडा इस्तमाल कर सकते हो और आप क्या कीजिए अगर आपको टीन के पत्रों में ही इंकुबिटर को रखना है तो उसके ऊपर आप क्या कीजिए दोस्तों यह जवार का जो जवार का जो बचा हुआ आउशेश होता है ना वह कपास का आउशेश्टू और काउशेश या गण्ये का जो वहां पर सुखाव अपता उपर सो ढग दीजिए जिसे उपरे ताफमान अंदर में थोड़ा कम हो जाए अगर अंदर से क्या आगजिए टीन के पत्रों को सफेद कलर मार दीजिए जिससे गर्मी थोड़ी कम होने मशीन में अंडे डालते और मशीन कहीं पर भी रख देते लेकिन दोस्तों मोसम बदलता है तो मशीन की जगह भी आपको बदलनी होगी क्योंकि परिवर्तन ही संसार का नियम है गर्मी बरसात और सर्दी इन तीन सीजन में जो परिवर्तन को अपनाएगा दोस्तों वह सव प इनकुपटर मशीन यानि चूज़े निकालने वाले मशीन से 10% चूज़े प्राप्त कर सकते हो यहीं कि शवाल ही उत्पद्न नहीं होता है कि इनकुपटर से गर्मी वे चूज़े निकलते हैं यहीं च्छोटी बड़ी जानकारी दोस्तों में मेरे online training program में देता हूँ और यही जानकारी आकर मेरे कितने मुर्गी पालक भाई आज लाखों का मुनाफ़ा प्राप्त कर रहे हैं अगर आपको भी देशी मुर्गी पालन करना है और हमारे साथ जुड़ कर कमाना है लाखों का मुनाफ़ा तो करने के लिए दोस्तों आप हमारी online training program के साथ जुड़ सकते हैं के वाल पांसर रुपय के मासिक शुलकबा हमारी training program के साथ जुड़ने के लिए दोस्तों आप संपर्ग कर सकते हैं यहां पर 84-22-6262 पर तो 84-2262 पर जैसे ही आप कौल कर दो दोगे दोस्तों आप की बात्चित मेरे साथ हो जाएगी उसके बाद रेजिस्ट्रेशन के लिए आपको वाट्सप नमबर चोरासी किज़ बासट बासट पर आपका पूरा नाम पूरा पता छे आंकों का पिन कोड नहीं तो आधार काड का अगला पिछला फोटो भीजवाना इतना भीजने के बाद मैं मेरा फोन पर गूगल पर नमबर जो आपकी सेवा करने के लिए शुरू कर दिया है इस वाट्सप ग्रूप के साथ जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वाट्सप ग्रूप की लिंक है उस लिंक को आप टच कर दीजिए दोस्तों मुप्त में हमारे वाट्सप ग्रूप के साथ जुड़क तो दोस्तो गर्मियों के मोसम में इंकुबेटर मशीन का सही देख बाल और सही इस्तमाल करने से सव प्रदिशत निकलते हैं चूजे तो दोस्तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्षिन में लिक कर वेज़े पसंद आया होगा जरूर लाइक कर दीजे ज़ारा-ज़ारा किस दोस्तो आप सभी को तो मैंने अपना माना है आखरी सास तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूंगा यदि आप भी मुझे अपना उभर का सदस्मान तेट कर लिए सब्सक्राइब करने के लिए स्वीडियो के दाई तरब निचली साइड में आजे वहां पराने के बाद सब्सक्राइब के निचान को टॉच कर दिए उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा बगल में घंटी आएंगे इस घंटी को टॉच करते और इस नोटिपिकेशन को आने वाले आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा तो दोस्तों आए एक नए वडियो लेकर मैं आपका दो